Hello everyone and welcome to R S sir YouTube channel. नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। आज हम आपके लिए लेके आए हैं कि भाई जो NDA one twenty twenty four था और CDS था, उसमें हमारे जो क्वेश्चंस है वो किस तरह के क्वेश्चंस आए हैं और हम लोगों ने उनको कहाँ कहाँ पढ़ा हुआ था, ठीक है नहीं है? तो चलो हम लोग देख लेते हैं भाई किन किन क्वेश्चंस को कहाँ कहाँ से हम लोगों ने शुरू किया था और कहाँ कहाँ से हमारे क्वेश्चंस आए हुए थे। तो आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं सभी लोगों को कि उड़ान बैच जो कि है हमारा यहाँ पे NDA CDS और फाउंडेशन के लिए उड़ान बैच 6 मई को सुबह 11 बजे लॉन्च होने जा रहा है। तो सारे के सारे लोग जितने भी हैं NDA CDS एफकेट वाले बच्चे जो भी हैं वो सारे के सारे यहाँ पे 6 मई को यहाँ पर सुबह 11 बजे जरूर लाइव रहें। बहुत कुछ खास इसमें होने वाला है। फाउंडेशन बैच भी यहाँ पे लॉन्च होने जा रहा है उड़ान, जो कि हमारा फाउंडेशन बैच है, ये भी सुबह 6 बजे, मतलब क्या कहते हैं कि 6 तारीख को सुबह 11 बजे। और उड़ान बैच जो एसएसबी वाले बच्चे हैं, जैसे कि उनको लगता है कि इस बार हमारा NDA CDS या फिर जो भी हमारा है NDA CDS की जो फर्स्ट इनटेक है, मतलब इस बार हुआ था, उसमें हमारे नंबर अच्छे आ रहे हैं, तो एसएसबी बैच भी यहाँ पर उड़ान के नाम से शुरू होने जा रहा है। इसकी लॉन्चिंग भी 6 तारीख को सुबह 11 बजे होने वाली है, ठीक ही नहीं है? शुरू करते हैं हम लोग। सबसे पहले बात करते हैं वर्ड क्लास के बारे में। जैसे कि क्लास में बहुत सारे बच्चे बोलते थे कि सर वर्ड क्लास हमारे एग्जाम में नहीं आता। NDA वाले बच्चे, जो NDA वाले बच्चे थे ना, जब CDS वाले बच्चों को पढ़ाता था तो NDA वाले बच्चे बोलते वर्ड क्लास नहीं आता। मैंने उनको पहले ही बोला था भाई सुधर जाओ कि ये यूपीएससी है, इसमें कुछ भी हो सकता है। क्लोज टेस्ट के बारे में बताया, क्लोज टेस्ट पढ़ लो पढ़ लो, नहीं सर हमारे एग्जाम में आती ही नहीं है सर, 2023 में सेकेंड में हमारा अटेम्प्ट पैटर्न चेंज हुआ है, अब थोड़ा ना होगा। इस बार उसने पूरा पैटर्न चेंज कर दिया। एरर फाइंडिंग के क्वेश्चंस नहीं दिए, वोकैब के क्वेश्चंस दिए उसने, उसने वर्ड क्लास के क्वेश्चंस पूछे, उसने 10 क्वेश्चन का 10 क्वेश्चन दिए, किसके? क्लोज टेस्ट के दिए। तो थोड़ा सा सुधर जाओ आप लोग, ट्रेंड के हिसाब से नहीं चलो, यूपीएससी के हिसाब से चलो, उसके सिलेबस के हिसाब से चलो, ठीक ही नहीं है? तो यहाँ पे हम लोग बात कर रहे हैं वर्ड क्लास में, तो हम लोग बात कर रहे हैं यहाँ पे दो हमने डिस्कस किया हुआ था। प्रोनाउन में ही ये सारी चीजें एडजेक्टिव में, पॉजिटिव एडजेक्टिव में हम डिस्कस करते हैं कि पॉजिटिव एडजेक्टिव के बाद में नाउन आता है। हालांकि इनको हम डेफिनेशन से निपटा सकते हैं, पार्ट्स ऑफ स्पीच की डेफिनेशन से हम लोग इनको क्या कर सकते हैं, खत्म कर सकते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, नाउन हो जाएगा हमारा। इसका आंसर क्या हो जाएगा बेटा हमारा, यहाँ पे नाउन हो जाएगा, क्योंकि देखो माय है, माय के बाद में हम्बल, हम्बल के बाद में यहाँ पे नाउन, तो पॉजिटिव एडजेक्टिव के बाद में नाउन आता है, ठीक है बेटा। उसके बाद में हम लोग बात करें यहाँ पे एडवर्ब, तो ये नाइसली यहाँ पे ड्राई क्लीन को क्वालिफाई कर रहा है। तो एडवर्ब में हमने इसी जैसा कोई क्वेश्चन पढ़ा हुआ था, लूजली जैसा हमारा वर्ड था, तो इसका आंसर जो था वो क्या था हमारा, एडवर्ब था। ये क्वेश्चन हम लोगों ने यहाँ पे पढ़ा हुआ था जो कि NDA में आया हुआ था। Hideous same to same word यहाँ पे हमारा पूछा गया है, हाइडियस पूछा गया था, यहाँ पे बोला था यहाँ पे their new colour scheme, scheme जो है वो कैसी है भैया, is hideous. Hideous का मतलब घिनौना होता है, मतलब यहाँ पे ये वर्ड जो है वो हम लोगों ने वोकैब के सेशन में पढ़ा हुआ था। हमसे पूछा क्या गया था, एंटोनिम पूछा गया था। इसका आंसर क्या हो जाएगा, ब्यूटीफुल हो जाएगा, जो कि आप लोगों को यहाँ पे मिल जाएगा ब्यूटीफुल, ठीक है कि नहीं है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट स्क्वेंडर। स्क्वेंडर का मतलब क्या होता है, फिजूल खर्ची करना। देखो एक ईडियम मैंने आपको यहाँ पे पढ़ाया हुआ था, play duck ducks and drugs पढ़ाया हुआ था, उसमें स्क्वेंडर का मतलब बताया था पैसे लौटाना, फिजूल खर्ची करना, यहाँ पे इसका मतलब होता है। डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया, सिनोनिम एंटोनिम में यहाँ पे दिया है, तो इसका आंसर जो था वो मैनेज करना, मतलब कि भाई ज्यादा पैसे ना लौटाना, उनको मैनेज करते हुए चलना सही से, तो ये हमारा यहाँ पे था। एक पैसेज आया हुआ था, हाँ इस पैसेज में थोड़ा सा बदलाव करके दिया गया है। ये पैसेज मैंने क्लास में करवाया था, बायोटिक और अबायोटिक कंपोनेंट्स के ऊपर था। यहां भी ये जो पैसेज दिया है वो बायोटिक और अबायोटिक कंपोनेंट कम्युनिटी के बारे में बताया गया है, ठीक ही नहीं है। ये पैसेज, इस पैसेज के पांच क्वेश्चन किए थे हमारे NDA में भी इस पैसेज के पांच क्वेश्चन आए हुए हैं। ये पैसेज मैंने आप लोगों को क्लास में प्रैक्टिस सेशन में ही करवाया हुआ था ये पैसेज, ठीक ही नहीं है। बात करते हैं यहाँ पे बैनिश के बारे में। बैनिश का मतलब होता है निर्वासित करना, देश से निकाल देना, किसी को बेदखल कर देना। तो लिखा किंग्स के सन को बैनिश कर दिया गया उसके पॉलिटिकल राइवलरी के चक्कर में। तो यहाँ पे बैनिश का सिनोनिम पूछा गया, डिपोर्ट हो जाएगा हमारा। कॉल बैक वापस बुलाना, एक्सेप्ट स्वीकार करना, नोटिफाई करना, इसका आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, डिपोर्ट। डिपोर्ट का मतलब होता है किसी को डिपोर्ट कर देना, ठीक है कि नहीं है। अबंडन का मतलब होता है छोड़ना, त्यागना। ये वर्ड डायरेक्ट तो नहीं मिला लेकिन हाँ ऑप्शन में मिला। और डिसओन, ओन का मतलब होता है कोई चीज अपने पास होना, और डिसओन कर देना मतलब किसी चीज को छोड़ देना, त्याग देना। रॉयल लीगेसी है, अगर बच्चे ने थोड़ा समझा होगा तो उसे समझ में आ गया होगा कि सत्ता त्यागना, एब्डिकेट, रिनाउंस, या फिर हम लोग यूज करते हैं यहाँ पे अबंडन यूज करते हैं। ये आंसर हम लोगों का यहाँ पे हो गया, ठीक है। कुछ कॉन्सेप्ट से रिलेटेड क्वेश्चंस थे, सेंटेंस कंप्लीशन वाले, ये भी हमारे एग्जाम में आए हुए थे। सेंटेंस कंप्लीशन के क्वेश्चंस हमारे एग्जाम में आए हुए थे, जो कि पिछली बार जो थे वो किसमें आते थे भैया, CDS में आते थे। बच्चों ने बोला हमारे में कहाँ आते, लेकिन आए भाई, ये कॉन्सेप्ट से रिलेटेड है। ही पॉज्ड, वो रुका है ना, for a moment, few moment. तो फॉर क्या है, फॉर ड्यूरेशन के बारे में बात करता है, है ना, पीरियड ऑफ टाइम के बारे में बात करता है। तो पीरियड ऑफ टाइम के लिए हम लोग क्या यूज करते हैं, पीरियड ऑफ टाइम के लिए, टाइम बताने के लिए, के लिए के सेंस में हम लोग यहाँ पे फॉर का यूज करते हैं। ये हमने कॉन्सेप्ट क्लास में डिस्कस किया हुआ था, है ना। Late night our car broke down on the highway, यहां ब्रेक डाउन हम लोगों ने पढ़ा हुआ था। ब्रेक डाउन का मतलब होता है फंक्शनिंग, मतलब काम करना बंद कर देना, खराब हो जाना, और स्टार्ट क्राइंग भावुक होना, दोनों मतलब होते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, break down on the highway, highway पे हमारी कार जो है वो खराब हो गई, ठीक है कि नहीं है। नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे तो ये हम लोगों ने यहाँ पे पढ़ा हुआ था।
है ना। क्या पढ़ा हुआ था? जो हमारे होमोनिम्स होमोफोन्स होते हैं वो मैंने आपको पढ़ाए थे, तो उसमें एक्सेप्ट वर्ड बताया था। एक्सेप्ट का मतलब होता है को छोड़कर, इसकी जरूरत हमें यहां पड़ गई कि सारी की सारी कंट्री ने साइन कर दिया ट्रीटी पर, एक्सेप्ट को छोड़कर, किसको छोड़कर? जर्मनी और फ्रांस को छोड़कर, ठीक है कि नहीं है, है ना, क्योंकि अमोंग का यूज तो हम लोग दो से ज्यादा के लिए करते हैं। नेक्स्ट, अब देखो यहां पे बात करें, दो क्वेश्चन ये इस वाले पॉइंट से आए हुए थे, ये है रिलेटिव प्रोनाउन का, ठीक है कि नहीं है। यहां पे बात करें, they told us about the women, women मतलब ह्यूमन बीइंग की बात हो रही है, ह्यूमन बीइंग के लिए हु और हुम लगाते हैं, सब्जेक्ट की रिक्वायरमेंट होने पर हु, ऑब्जेक्ट की रिक्वायरमेंट होने पर हुम लगाते हैं। तो यहां पे सब्जेक्ट की रिक्वायरमेंट थी, दे टोल्ड अस अबाउट, उन्होंने मुझे बताया उस वुमेन के बारे में जो लिव्ड नेक्स्ट डोर, जो रहा करती थी बगल में, तो इसका मतलब सब्जेक्ट की जरूरत पड़ रही है, हु का आ जाएगा आंसर। आई डिसलाइक फिल्म्स, मुझे फिल्म्स पसंद नहीं है, नफरत करता हूं। अब फिल्म है तो भैया देखो लिविंग के लिए हम लोग हु और हुम लगाते हैं, तो हु तो ऑप्शन होगा नहीं, हुम भी नहीं होगा। हुज आता है पोजीशन बताने के लिए, है ना, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? दैट हो जाएगा। ये चीज भी हम लोगों ने रिलेटिव प्रोनाउन में डिस्कस किया हुआ था। तो कॉन्सेप्ट क्लास और चाहे वोकैब क्लास हो, चाहे प्रैक्टिस सेशन हो, सारे के सारे सेशन जितने भी होते हैं ना, सारे के सारे इंपॉर्टेंट होते हैं। इसलिए मैं बच्चों से बोलता रहता हूँ कि भाई रेगुलरिटी मेंटेन करो। देखो ये जो चीज है ना, ये, ये हम लोगों ने यहां भी पढ़ा हुआ था। इसके लिए मैंने एक टॉपिक पढ़ाया था फाइनाइट नॉन फाइनाइट वर्ब, वहां भी डिस्कस करवाया था कि यहां पे लाइक के साथ में और वुड लाइक टू लिखा हुआ है, तो वुड लाइक के साथ में हम लोग to plus verb first form का यूज करते हैं। किसका यूज करते हैं? To plus verb first form का यूज करते हैं। बैक टू स्क्वायर वन, देखो ये दो वर्ड मैंने बताए थे, एक बताया था मैंने यहाँ पे ईडियम के बारे में बात कर रहा हूं, एक बताया था बैक टू स्क्वायर वन बताया था, और एक बताया था go back to drawing board, और एग्जाम में क्या आया? बैक टू ड्राइंग बोर्ड आया हुआ है। इसका मतलब क्या है? ये दोनों वर्ड हैं, दोनों का एक ही मतलब होता है। कोई भी चीज दिखा रहेगा स्टार्ट ओवर, फिर से शुरू करना। If anyone of us fail, मतलब बोला जा रहा है कि अगर हम में से कोई व्यक्ति फेल हो जाता है इस बार, we will have to go back to the drawing board, हमें फिर से शुरुआत करना पड़ेगा। तो इसका मतलब होता है start planning again because the previous plan has failed. पुराना जो प्रीवियस प्लान था वो फेल हो गया, इस वजह से दोबारा से शुरू करना। तो ये हम लोगों ने दो जगह पढ़ा हुआ था। स्क्वायर वन भी होता है, ड्राइंग बोर्ड भी होता है। मूल मुद्दे पर आना, ये नहीं है कम टू द ओरिजिन पर, ये चीज देख लेना कि मुद्दे की बात करना, ये थोड़ा सा देख लेना, ये थोड़ा सा अलग होता है, इसको हटा दो, ठीक है। ये वाला जो है ना वो हम लोगों ने पढ़ा हुआ था, डिस्कस किया हुआ था, ठीक है। Pass the buck, pass the buck का मतलब क्या है कि अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी किसी दूसरे को दे देना, वो यहां लिखा हुआ है to shift the responsibility of something टू समवन, किसी व्यक्ति को किसी की रिस्पॉन्सिबिलिटी सौंप देना, यहाँ पे हमारा हो जाएगा। तो ये हमें ध्यान रखना है। मैं फिर बता रहा हूँ, उड़ान बैच CDS NDA एफकैट के लिए शुरू हो रहा है। 6 तारीख को लॉन्चिंग है बेटा, 6 तारीख को सुबह 11 बजे सारे के सारे लोग अटेंड, मतलब अटेंड करें। फाउंडेशन बैच भी यहाँ पे अटेंड, मतलब क्या कहते हैं, शुरू होने जा रहा है, और साथ ही साथ एसएसबी के लिए भी एक बैच शुरू होने जा रहा है। तो इन तीनों बैचेस की अनाउंसमेंट जो है ना वो है 6 तारीख को सुबह 11 बजे, 6 तारीख को मतलब 2 दिन बाद, है ना। तो बात करेंगे। नेक्स्ट हम लोग बात कर रहे हैं एक्सपेट्रिएट के बारे में। तो एक्सपेट्रिएट मैंने सिनोनिम एंटोनिम में बताया था। एक्सपेट्रिएट मतलब होता है निर्वासित, निर्वासित मतलब किसी को बाहर भेज दिया गया हो, देश से निकाला दे दिया हो, उसको बाहर भेज दिया हो। तो यहां पे हम लोग बात कर रहे हैं रिमूव फ्रॉम सेटल्ड लोकेशन। इसका आंसर है हमारा एक ऐसा resident outside country of citizenship, जिस जगह का है उसकी बाहर के देश में रहता है, दूसरी कंट्री में रहता है, उसको बोलते हैं, जैसे विजय माल्या भाई, है ना। तो हम लोग बात कर रहे हैं, और भी लोगों को बात, बात कर सकते हैं। यहां पे लिखा हुआ बेहेमेंट के बारे में बात करें तो ये बेहेमेंस मैंने शब्द समझाया था, उसके साथ में मैंने उसका एडजेक्टिव फॉर्म भी बताया था। इसका मतलब उग्र होता है, एक ऐसा इंसान जो एग्रेसिव होता है, एक ऐसा इंसान जो डोमिनेंट टाइप का होता है, जो सामने वाले व्यक्ति को डोमिनेट करने की क्षमता रखता है। इसका अपोजिट पूछा है हमसे एंटोनिम, तो इसका आंसर सबड्यू मतलब थोड़ा सा सबमिसिव टाइप का है, डरा हुआ है, भूला भाला है, कोई हर इंसान से डर जाता है, तो ऐसे इंसान को बोलते हैं, ठीक है। बात कर रहे हैं नेक्स्ट इंडिजेंट के बारे में। किसके बारे में बात करें? इंडिजेंट हमसे पूछा गया, इंडिजेंट का एंटोनिम पूछा गया, तो ये इंडिजेंट है, इंडिजेंट का एंटोनिम हमारा क्या हो जाएगा? एफ्लुएंट हो जाएगा। क्या हो जाएगा? एफ्लुएंट हो जाएगा। फिल इन द ब्लैंक में बात करें तो यहाँ पर अफेक्ट और इफेक्ट डिफरेंस मैंने आपको बताया था, ये भी मैंने होमोफोन्स होमोनिम्स की क्लास में अभी जो रिसेंटली क्लास चलाई थे, एग्जाम से पहले जो क्लासेस चलाई थी उनमें से ही है, ठीक है। तो यहाँ पे जो आंसर है वो क्या हो जाएगा? ये बन जाएगा। ये नाउन होता है तो नाउन का सेकेंड फॉर्म थर्ड फॉर्म तो हो नहीं सकता, तो यहाँ पे ये हो जाएगा हमारा आंसर इज इफेक्टेड, पैसिव में भी जा रहा है तो हमारा आंसर यहाँ पे इससे बन जाएगा। टेडियस के बारे में बात करें तो यहाँ पे एक वर्ड आया हुआ है, देखो भाई <clears throat> एक्सेलरेटिंग, है ना। एक वर्ड मैंने पढ़ाया था टेडियस, इसके एंटोनिम में बताया था मैंने एक्सेलरेटिंग। एक्सेलरेटिंग का मतलब होता है कोई ऐसी चीज जिसको देखकर ना, मतलब जिसको देखकर हम उत्साहित हो जाते हैं, जो एक्साइटिंग होती है, जो इंटरेस्टिंग होती है, जो एंगेजिंग होती है, इसको बोलते हैं हम लोग थ्रिलिंग होती है। क्या होती है बेटा? थ्रिलिंग होती है। ईगर, उत्सुक व्यक्ति होता है, वो व्यक्ति के लिए आता है, लेकिन चीज के लिए एक्सेलरेटिंग यूज करते हैं हम लोग, है ना। तो इसका आंसर ये हो जाएगा। नेक्स्ट, अब ये वर्ड दिया हमारा कॉम्प्लीमेंट और कॉम्प्लीमेंट दिया है, है ना। ये हमारे क्या है? कॉम्प्लीमेंट और कॉम्प्लीमेंट है। तो ये देखो, ये मैंने आपको होमोफोन्स होमोनिम्स में पढ़ाए हुए थे, ठीक है। होमोफोन्स होमोनिम्स में मैंने डिस्कस करवाए थे। ये CDS के क्वेश्चन शुरू हो गए यहाँ पे, ठीक है नहीं। होमोनिम्स होमोनिम्स फॉर्म्स में हमने डिस्कस करवाए थे, है ना। उसका डिफाई और डिफाई ये भी मैंने आपको बताया था, अवहेलना करना और किसी को सम्मान करना, तो ये भी मैंने आप लोगों को बताया था। इसका आंसर क्या हो जाएगा, ठीक है। ये देखो कंप्लेसेंट और कॉम्प्लेसेंट ये वर्ड मैंने पूरा आपको प्रैक्टिस करवाया हुआ है, जहां पे हम लोग यहां पे प्रैक्टिस कर रहे थे लास्ट थर्टीन डेज, फिर पूर्णाहुति वगैरह चली थी उससे पहले, तो वहां पे मैंने प्रैक्टिस में ये क्वेश्चन मैंने आपको करवाया हुआ था, ठीक है कि नहीं है। चलो बात करते हैं, यहां पे I don't like working night लिखा हुआ है, तो नाइट, अब देखो ये पूरा कॉन्सेप्ट मैंने प्रीपोजिशन वाले सेशन में बताया था कि जब भी इनमें से कोई वर्ड आते हैं तो फिर हम लोग एट का यूज करते हैं, और अगर मॉर्निंग इवनिंग आफ्टरनून आते हैं तो यहाँ पे हम लोग इन द नाइट का यूज करते हैं। और पूरा कॉन्सेप्ट मैंने आपको यहाँ पे समझाया हुआ था, नाइट का यूज करेंगे हम लोग in the morning, in the afternoon, in the evening, night के लिए यहाँ पे ये आ जाएगा, ठीक है कि नहीं है। मॉर्निंग वाला भी question same question same concept से आ गया, हमारे दो क्वेश्चन आ गए, ठीक है। तो इसलिए बोलते हैं कॉन्सेप्ट हो या प्रैक्टिस हो, हर चीज हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। चलो आगे बढ़ते हैं। देखो लिखा हुआ है there is a mark dash the wall. हाँ, वॉल मतलब दीवार पर क्या है, मार्क है। तो यहां पे क्या हो जाएगा, पोजीशन किसी चीज के ऊपर होती है, तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग ऑन लगाते हैं, तो इसका आंसर ऑन हो जाएगा हमारा। ये लिखा हुआ है Sanli use usually goes to work dash bus, तो ये क्या दिया है भाई यहाँ पे, means of transportation. Means of transportation के लिए हम लोग क्या यूज करते हैं, बाय का यूज करते हैं। ये कॉन्सेप्ट क्लास में हमने डिस्कस किया है ना। She has always been very polite. अब ये हमने फिक्स्ड प्रीपोजिशंस टॉपिक पढ़ा हुआ था प्रीपोजिशन के बाद में, उसमें बताया था कि पोलाइट इन बोलने चालने में, पोलाइट टू ऑल, ऑल का मतलब पर्सन था, ये सारी चीजें हमने डिस्कस किया हुआ था। फेडअप के बारे में बात करें तो ये हमने अलग से आपको डिस्कस करवाया था वोकैब के सेशन में कि फेडअप आता है, फेडअप अपने साथ में विद लेता है, इसका मतलब होता है किसी से तंग आ जाना, परेशान हो जाना। I am fed up with you, मैं आपसे तंग आ चुका हूं, परेशान हो चुका हूं, मैं आपसे तंग आ चुका हूं, परेशान हो चुका हूं। कैपेबल के साथ में ऑफ आता है, फिक्स्ड प्रीपोजिशन का एक और क्वेश्चन, कैपेबल के साथ में हम लोग ऑफ लगाते हैं। अब आ जाओ यहां, the murder was too abominable. Abominable इतना ज्यादा घिनौना मर्डर, मतलब हीनियस क्राइम था, इतना भयंकर क्राइम था, मतलब मर्डर था वो, कि टू डिस्क्राइब। अब देखो यहां पे ध्यान रखो, टू के साथ में हम लोग टू और टू का पेयर बनता है, टू और टू के पेयर के साथ में टू के साथ में वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आता है। लेकिन क्या लिखा हुआ, मर्डर इतना भयंकर था कि जिसको डिस्क्राइब किया जाना बहुत ही मुश्किल था। तो इसका मतलब क्या है कि यहां पे जो बनेगा इसका करेक्शन सी में है, आंसर सही हो जाएगा। अब यहां पे to plus verb first form आना चाहिए हमारा, लेकिन बेटा ये किस में चला गया, ये पैसिव में चला गया कि मर्डर इतना भयंकर था कि उसको डिस्क्राइब किया जाना बड़ा मुश्किल था। तो ये क्या बन जाएगा, टू प्लस बी, पैसिव में है ना, तो यहां पे डिस्क्राइब हो जाएगा, ये बन जाएगा हमारा यहाँ पे, ठीक है कि नहीं है, है ना, ये हो जाएगा करेक्शन। सही करेक्शन क्या हो जाएगा ये, तो टू के बाद में वर्ब का फर्स्ट फॉर्म हो गया, पैसिव की वजह से बी प्लस थर्ड फॉर्म आ गया।
नेक्स्ट ये देखो भाई, ये क्वेश्चन है ईच न्यू वर्ड। तो ईच न्यू वर्ड ये हमने सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट में भी पढ़ा हुआ है कि ये हमेशा सिंगुलर होते हैं, अपने साथ सिंगुलर वर्ब लेते हैं, तो यहाँ पे हैव की जगह क्या हो जाएगा, हैज हो जाएगा, ये हमने डिस्कस किया हुआ था। एक क्वेश्चन था हमारा न्यूज वाला, न्यूज वाला क्वेश्चन हमने नाउन के कॉन्सेप्ट क्लास में पढ़ा हुआ था कि न्यूज हमारा कैसा होता है, अनकाउंटेबल नाउन होता है। न्यूज अनकाउंटेबल नाउन होता है तो ये अपने साथ में वर्ब कैसा लेगा, सिंगुलर वर्ब लेगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा, ठीक है कि नहीं है। दीज इक्विपमेंट्स, ये भी नाउन की प्रैक्टिस सेशन में हमने डिस्कस किया था। अब इसको करेक्शन कैसे कर सकते हैं, दो तरह के करेक्शन है। आंसर तो इसका ए हो जाएगा, हम लोग इक्विपमेंट लगा के दीज, दीज को दिस में कर दो, या फिर हम लोग ऐसा भी कर सकते हैं दीज पीसेस ऑफ इक्विपमेंट भी बोल सकते हैं। दीज पीसेस, तो पीसेस यहां दीज प्लूरल हो जाएगा, ऑफ लगा के अनकाउंटेबल नाउन, तो ये हम लोग करेक्शन यहां पे कर सकते हैं, ठीक है कि नहीं है। तो ये हमने डिस्कस किया हुआ था। उसके बाद में एक वन ऑफ वाला आया हुआ था यहाँ पे क्वेश्चन, क्या आया हुआ था क्वेश्चन, ये है it is one of the most, one of के बाद में द आर्टिकल में डिस्कस किया हुआ था। ये तो प्रोनाउन का क्वेश्चन है हमारा, सॉरी टेंस का, या फिर ऐसे मान लो कि दो नेगेटिव एक साथ में नहीं आ सकते, ये टेंस का क्वेश्चन है हमारा, ठीक है कि नहीं है। ये किसका क्वेश्चन है, टेंस का क्वेश्चन है। टेंस का क्वेश्चन मैंने यही लगा दिया। तो ये जो है ना, ये क्या है, टेंस का क्वेश्चन है, कॉन्टिन्यूअस टेंस में जाएगा, है ना, या परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस में जाएगा कि जब उसका इंटरव्यू हुआ था, जब उसका इंटरव्यू लिया गया तो उसको बुखार था। क्या था भाई, उसको बुखार था, मतलब उस टाइम पे था, तो ही वाज सफरिंग फ्रॉम, या पहले से चल रहा था तो he had been suffering from, वहां पे बन जाएगा हमारा। तो कॉन्टिन्यूअस, ये टेंस से रिलेटेड हमारा क्वेश्चन, ये रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन से रिलेटेड है, बट इसमें कोई एरर है नहीं है, एकदम सही है, जो कि हम प्रोनाउन में डिस्कस करते हैं, ठीक है नहीं है। तो ये सारे के सारे जो क्वेश्चंस हैं वो आपको देखना है। और उड़ान बैच जो है वो हमारा यहाँ पे लॉन्च होने जा रहा है। उड़ान बैच कब लॉन्च हो रहा है, 6 मई को। बहुत सारे क्वेश्चन और भी है, है ना, जो कि हमारे कॉन्सेप्ट क्लास, प्रैक्टिस क्लास और भी चीजों से आए हुए हैं, तो इन चीजों को आपको ध्यान रखना है। तो इसी तरह से मैं बोल रहा हूं, मैं फिर आप लोगों को बोल रहा हूं, चाहे आप NDA वाले हैं, CDS वाले हैं या एफकेट वाले हैं, कभी भी आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर को लगाओ तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को आप सॉल्व करो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन उस ट्रेंड को फॉलो मत करो कि भैया ऐसे ही चीज आएगा, माइंड सेट मत करो कि ऐसे ही क्वेश्चंस आएंगे। आप उसके सिलेबस को देखो, सिलेबस में क्या है, इडियम्स एंड फ्रेजेस है ना, हमें करना है। पिछली बार आए थे कि नहीं आए थे, हमें लेना देना नहीं है। एरर फाइंडिंग के क्वेश्चंस है ना, हम करेंगे। पिछली बार आए थे कि नहीं आए थे, हमें लेना देना नहीं है। बस यही चीज आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तभी हम लोग एक अच्छे से अपनी तैयारी कर पाएंगे और उसका कुछ रिजल्ट निकलेगा। रट्टा मारेंगे तो हालत खराब हो जाएगा। NDA वालों जो बच्चे चिल्लाते थे ना, हमारे में क्लोज टेस्ट नहीं आते, हमारे में सेंटेंस वो सेंटेंस कंप्लीशन नहीं आते, सर हमारे में वर्ड क्लास नहीं आती, उन सभी लोगों के मुंह पे तमाशा मारा है। 20 क्वेश्चन आए हुए, 10 क्वेश्चन क्लोज टेस्ट के, 5 क्वेश्चन वर्ड क्लास के और 5 क्वेश्चन जो आए हुए हैं ना, वो आपके आए हुए क्या कहते हैं उसका सेंटेंस कलेक्शन, सेंटेंस कंप्लीशन के। तो ये चीज हमारे मुंह पे तमाचा है NDA वाले बच्चों को। तो इसलिए बोल रहा हूं कि भाई आप मेहनत करो अच्छे से, बस कुछ नहीं करना, माइंड सेट मत करो, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लगाओ, अच्छे से लगाओ, बट माइंड सेट मत करो कि उसी पैटर्न पे आएंगे, ठीक है। तो बैच की लॉन्चिंग है कितनी, 6 तारीख को सुबह 11 बजे NDA एफकेट और CDS के लिए। यहाँ पे फाउंडेशन वाले बच्चे के लिए भी है और एसएसबी वाले बच्चों के लिए भी है, जिनको लगता है इस बार हमारा हो पाएगा तो उनके लिए भी है। तो ये चीज आपको ध्यान रखना। और अगर आपको कोई जानकारी चाहिए बैच से रिगार्डिंग या कोई भी चीज की जानकारी चाहिए तो इन नंबर हेल्पलाइन नंबर पे आप लोग कॉल कर सकते हैं। इन हेल्पलाइन नंबर पे कॉल कीजिएगा, आपको सारी सहायता, सारी हेल्प की जाएगी आप लोगों की। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।